नमस्कार दोस्तों आप सभी को सो मेनी थैंक्स कि आप मेरे वीडियो को लाइक करते हैं, शेयर करते हैं और आपके कमेंट्स मेरे साथ शेयर करते हैं दोस्तों। आज मैं आपको Karele के बारे में एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन देने आई हूँ दोस्तों। करेला जो कि हम डेली यूज़ में, हम सब्जी के रूप में या फिर जूस के रूप में इसका सेवन करते हैं। तो करेला जो होता है पाँच से छः फीट लंबा होता है दोस्तों। लोग इसको जूस के रूप में भी उपयोग करते हैं, इसकी सब्जी भी बना के उपयोग करते हैं। करेला जो है स्वाद में बहुत ही थोड़ा सा कड़वा होता है और यह जो है आमाशय की अग्नि को उद्दीप्त करने में बहुत ज़्यादा रोल करता है। इसकी तासीर जो होती है वो गर्म होती है। ये विरेचक यानी लैक्सेटिव का काम करता है। हमको सप्ताह में कम से कम एक दिन Karele, खीरा और टमाटर इन तीनों का जूस अवश्य ही पीना चाहिए ताकि आपके जो इंटेस्टाइन की जो है क्लिनजिंग है वो बहुत ही अच्छी तरीके से हो सके। करेला जो है आपके डाइजेशन सिस्टम के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है और आपकी भूख को बढ़ाता है। जिन लोगों को भूख की समस्या है कि भूख नहीं लगती है, हमारे डाइजेशन में प्रॉब्लम है, तो उनको Karele का उपयोग डेली जीवन में करना चाहिए। शुगर की बीमारी में यह बहुत ज़्यादा फ़ायदा करता है। जब आपको कभी लगे कि शुगर बहुत ज़्यादा एकदम बढ़ गई है तो आप उसी समय Karele, खीरा और टमाटर का जूस पीजिए तो आपकी शुगर लेवल में नॉर्मल आने में बहुत ज़्यादा ये हेल्प करेगा। इसके अलावा यह है तीनों दोष यानी वात, पित्त, कफ, रक्त दोष, ब्लड को प्यूरिफिकेशन करने में भी Karele का बहुत ज़्यादा अच्छा रोल है। आमाशय के कीड़ों मारने में भी इसका बहुत ज़्यादा रोल है। यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन में जिसको भी पेशाब में जलन होती हो या फिर बाथरूम पेशाब में बहुत ज़्यादा कम मात्रा आती हो, पेशाब करने में दिक्कत होती हो, तो आप Karele का सेवन नित्य प्रतिदिन कीजिए दोस्तों, तो बहुत ज़्यादा फ़ायदा करेगा। जिन लोगों को पीलिया की शिकायत है उनको एक ग्लास Karele का जूस सेवन के तो जॉन्डिस में ये बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है। संधिवात में भी ये बहुत ज़्यादा फ़ायदा करता है और डाइजेशन सिस्टम में बहुत ज़्यादा फ़ायदा करता है। जिन लोगों को बवासीर की समस्या है दोस्तों, जिनको जॉन क्या नाम बवासीर यानी कि पाइल्स की प्रॉब्लम है, फिशर की प्रॉब्लम है, तो उन लोगों को Karele का सेवन नित्य प्रतिदिन करना चाहिए दोस्तों। Karele के अंदर जो होता है फास्फोरस होता है, मैग्नीशियम होता है, कैल्शियम होता है, विटामिन ए होता है, बी होता है, सी होता है और प्रोटीन होता है, फैट होती है और इसमें आयरन की मात्रा भी पाई जाती है दोस्तों। तो ये छोटी सी इन्फॉर्मेशन आपको कैसी लगी दोस्तों? आज आपको Karele के बारे में मैंने इतना बताया तो आप इसका दैनिक दैनिक जीवन में इसका उपयोग कीजिए और आपके जो अनुभव है वो मेरे साथ कमेंट्स बॉक्स में नीचे शेयर कीजिए दोस्तों। अगली बार एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ मैं वापस आऊँगी, तब तक के लिए थैंक यू।